हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel study with Rahil Ansari में। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ UNO और भारत के बारे में कि UNO जो है अंतर्राष्ट्रीय यूनाइटेड नेशनल ऑर्गेनाइजेशन, संयुक्त राष्ट्र संघ, उसमें हमारे देश भारत की क्या भूमिका है। और ये जो है सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड के लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक है, तो आप वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए UNO और भारत। UNO के संदर्भ में हम भारत की भूमिका को देखेंगे और UNO के बारे में कुछ जानकारी लेंगे जो कि हमारे एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। UNO में भारत की भूमिका, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए राष्ट्र संघ। जब UNO नहीं था तो राष्ट्र संघ हुआ करता था। राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी 10 जनवरी 1920 को। इसकी स्थापना किसने की थी? तो अमेरिका के एक पूर्व राष्ट्रपति थे जो उस समय राष्ट्रपति थे 1920 में, उनका नाम था वुडरो विल्सन। तो वुडरो विल्सन जो थे उन्होंने राष्ट्र संघ का गठन किया। जो राष्ट्र संघ था उसका मुख्यालय कहाँ पे था? जिनेवा में इसका मुख्यालय था। लेकिन ये राष्ट्र संघ अपने कार्य को प्रभावशाली ढंग से नहीं कर पाया, इसलिए 25 अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस को इसको समाप्त कर दिया गया। तो जब ये समाप्त हो गया तो नई चीज़ बननी जरूरी थी या इसके पहले ही? तो इसके पहले ही अमेरिका के एक और राष्ट्रपति थे फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट। रूजवेल्ट जो थे उन्होंने संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन किया, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का। इसका अस्थायी मुख्यालय था वो था लीग सेक्सेस अमेरिका में। जो UNO का अस्थायी मुख्यालय था वो तो था लीग सेक्सेस में, और इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। ये इंपॉर्टेंट है, 24 अक्टूबर 1945। इसकी स्थापना कब हुई? 24 अक्टूबर 1945 को। और इसका जो UNO का स्थायी मुख्यालय, अस्थायी तो लीग सेक्सेस में और स्थायी मुख्यालय इसका न्यूयॉर्क में स्थित है। स्थायी मुख्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है। उसके पहले देखिए जब ये इसका गठन हुआ था 24 अक्टूबर 1945 को, तो इसके प्रारंभ में इक्यावन सदस्य थे, लेकिन वर्तमान में इसमें कितने सदस्य? वर्तमान में इसमें एक सौ तिरानवे, वन नाइन्टी थ्री देश इसमें शामिल हो चुके हैं। सबसे नया जो एक सौ तिरानवेवां देश जो शामिल हुआ है वो है दक्षिणी सूडान। इसको आप याद रख लीजिएगा, सबसे नया देश जो शामिल हुआ है वो है दक्षिणी सूडान। ये कब हुआ है? ये हुआ है 14 जुलाई 2011 को। 14 जुलाई 2011 को दक्षिणी सूडान को UNO का सदस्य बनाया गया। अब UNO की जो कुल भाषाएं हैं, UNO जो भाषाएं प्रयोग में लेता है तो वो है छह भाषाएं। छह भाषाएं कौन कौन सी है? तो वो है अंग्रेजी, फ्रेंच, रूसी, चीनी, चीनी को मंडारियन भी कहते हैं, अरबी और स्पेनिश। ये UNO की कुल छह भाषाएं हैं। अब UNO की कार्यकारी भाषाएं कौन कौन सी है? तो उसकी कार्यकारी भाषा एक तो अंग्रेजी और एक फ्रेंच, ये दोनों जो शुरुआती भाषाएं हैं ये दोनों UNO की कार्यकारी भाषाएं हैं।
आगे देखिए, UNO ने 10 दिसंबर 1948 को मानवाधिकारों की घोषणा की ताकि मनुष्य अपने अधिकारों को सुरक्षित रख सके, इसलिए 10 दिसंबर 1948 को UNO ने मानवाधिकारों की घोषणा की। UNO का जो चार्टर लिखा हुआ है उसमें एक तो प्रस्तावना है, जैसे हमारा संविधान है वैसे UNO का भी एक चार्टर है, उसमें 19 अध्याय है और 111 धाराएँ हैं। UNO की प्रथम बैठक हुई थी 10 फरवरी 1946 को। उसके बाद देखो UNO के अंग, तो UNO के मुख्यतः पाँच अंग होते हैं, जिसमें महासभा, सुरक्षा परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, सचिवालय, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद और न्यास परिषद। कुल UNO के कितने अंग है? छह अंग है। तो सबसे पहले देखिए महासभा। महासभा में नौ सौ पैंसठ सदस्य, नौ सौ पैंसठ सदस्य होते हैं। कुल जो है UNO में एक सौ तिरानवे देश है और प्रत्येक देश से पाँच सदस्य लिए जाते हैं। इस तरह से नौ सौ पैंसठ सदस्य महासभा में होते हैं। महासभा के जो प्रथम अध्यक्ष थे वो थे पॉल हेनरी, जो बेल्जियम के रहने वाले थे। महासभा में भारत से एकमात्र अध्यक्ष रही है श्रीमती विजयलक्ष्मी पंडित, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आठवीं महासभा की अध्यक्ष रही है उन्नीस सौ बावन तिरपन में विजयलक्ष्मी पंडित। तीन नवंबर 1950 को शांति एकता का महासभा के द्वारा प्रस्ताव पारित किया गया। उसके बाद अगला अंग है सुरक्षा परिषद। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है। इसमें पंद्रह सदस्य होते हैं, मतलब पंद्रह देश जो है वो सुरक्षा परिषद के सदस्य होते हैं, जिसमें से पाँच तो स्थायी होते हैं और दस अस्थायी होते हैं। जो प्रत्येक अस्थायी देश है वो हर दो साल में हट जाते हैं। तो देखिए स्थायी कौन कौन से स्थायी है? ब्रिटेन, फ्रांस, रशिया, चाइना और अमेरिका। ये पांचों ये स्थायी है, यानी कि हमेशा सुरक्षा परिषद के सदस्य बने रहेंगे। और अस्थायी जो सदस्य है वो प्रत्येक दो वर्ष में हट जाते हैं प्रत्येक। और जो भारत है वो इसका पाँच बार, सात बार सदस्य रह चुका है। जो अस्थायी सदस्य है उसमें भारत भी होता है, तो भारत इसका सात बार सदस्य रह चुका है। उसके बाद देखिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय क्या होता है? इसको विश्व का न्यायालय भी कहा जाता है, यानी कि ये पूरे संसार की अदालत के नाम से भी जाना जाता है। इसका मुख्यालय हेग, नीदरलैंड में। कुल जज इसमें पंद्रह होते हैं। इसमें जो भारतीय मूल के जज रहे हैं वो हमारे राजस्थान के ही हैं। डॉक्टर नरेंद्र सिंह जो कि राजस्थान डूंगरपुर के रहने वाले हैं, वो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में जज रह चुके हैं। और एक जस्टिस दलवीर भंडारी जो कि जोधपुर के रहने वाले हैं, वो भी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में जज रह चुके हैं। अगला अंग है सचिवालय। इसका मुख्य जो है मुख्यालय वो तो है न्यूयॉर्क में स्थित है, और जो शाखा है इसकी यानी कि जो ब्रांच है सचिवालय की वो जिनेवा में स्थित है। प्रथम महासचिव जो सचिवालय के थे वो थे ट्रिग्वे ली, और वर्तमान में एंटेरियो एंटोनियो गुटरस जो इसके महासचिव है। वर्तमान में कौन है? एंटोनियो गुटरस। उसके बाद है आर्थिक एवं सामाजिक परिषद। इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क में।
सदस्य हैं इसमें चौवन देश, कार्यकाल होता है सभी का तीन वर्ष। उसके बाद है न्यास परिषद, इसका कोई कार्य नहीं होता है, इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है। उसके बाद देखिए भारत भी जो है सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य बनने के लिए प्रयास कर रहा है और जो जी फोर देश है उसमें पूरे सदस्य हैं वो सभी स्थायी सदस्य बनना चाहते हैं। तो जी फोर में कौन कौन से देश है? आई बी एस है, इंडिया, ब्राजील, जर्मनी और जापान। ये जी फोर देशों का क्रम है, आप इसको याद रख लीजिएगा, आई बी एस है। उसके बाद ब्रिक्स देश, तो ब्रिक्स देश कौन कौन से हैं? तो ब्रिक्स में आता है ब्राजील, इंडिया, चाइना, रशिया और साउथ अफ्रीका। अब देखिए UNO के कुछ अन्य अभिकरण भी हैं, तो उनके बारे में भी हम एक बार चर्चा कर लेते हैं। हाँ, तो UNO के जो अन्य अभिकरण हैं वो कुछ इस प्रकार है UNO के अंग। तो सबसे पहले है W H O. W H O क्या होता है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसका मुख्यालय जिनेवा में स्थित है और इसकी स्थापना सात अप्रैल 1948 को हुई। अगला है I F A O. I F A O क्या होता है? तो I F A O के बारे में आप देख लीजिए। I F A O होता है इंटरनेशनल, I F A O होता है institute Francis archaeology organisation, ओरिनेट, sorry ओरिनेट। तो इसका मुख्यालय है वो आपके रोम में स्थित है। इसका मुख्यालय रोम में स्थित है और इसकी स्थापना 16 अक्टूबर 1945 को हुई थी। रोम में इसका मुख्यालय स्थित है। अगला है यूनिसेफ। यूनिसेफ जो होता है इसका मुख्यालय जो है इसकी न्यूयॉर्क में स्थित है और इसकी स्थापना हुई थी ग्यारह दिसंबर 1916 को इसकी स्थापना हुई थी। अगला है आईएमएफ। आईएमएफ क्या होता है? इंटरनेशनल मोनि-, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो होता है जो कि बैंकों को और रिजर्व बैंक को ऋण उपलब्ध कराता है, तो इसका मुख्यालय आपका वाशिंगटन डीसी में स्थित है, अमेरिका में, और इसकी स्थापना हुई थी 17 दिसंबर 1945 को। उसके बाद है आई ई आई ए ई ए, मतलब जो है ये होता है international, international energy, international atomic energy agency, यानी कि जो परमाणु हथियार वगैरह होते हैं इनसे ये संबंधित होता है और इसका मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? वियना में स्थित है। इसकी स्थापना 17 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को हुई थी। ये परमाणु संबंधी मामलों पर नियंत्रण करता है। उसके बाद है I F C, international financial corporation, जो कि ये फाइनेंशियल मामले होते हैं उनको ये देखता है। इसकी स्थापना 20 जुलाई 1956 को हुई थी और इसका मुख्यालय भी वियना में स्थित है। तो आप ये दोनों याद रख लीजिए, आईएफसी और आई ए ये दोनों का मुख्यालय वियना में स्थित है। उसके बाद है यूनेस्को। यूनेस्को की फुल फॉर्म होती है United Nation Education Scientific Corporation Organisation. ये जो है कला संस्कृति जो होती है हमारी अलग अलग लोक कलाएँ और एजुकेशन से गरीब बच्चों की शिक्षा के लिए और मानव अधिकारों की रक्षा के लिए जितनी भी चीज़ें होती है, उन सभी को संरक्षण और बढ़ावा देने का कार्य यूनेस्को करता है। यूनेस्को में हमारे राजस्थान की भी बहुत सारी चीज़ें विश्व धरोहर में शामिल है, जैसे कि अभी हमारा कालबेलिया नृत्य है, वो भी विश्व धरोहर, विश्व यूनेस्को के द्वारा उसको भी बढ़ावा दिया जा रहा है और इसका मुख्यालय जो आपके पेरिस में स्थित है और यूनेस्को की स्थापना चार नवंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी। तो इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यूनेस्को। तो ये था UNO और भारत। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.